जिनके यहाँ तीन ऐसे मंत्री हो जिनका नाम है बाबूलाल नागर, मदरेना और रामलाल जाट, दो इसमें जेल में, एक बेल पे बाहर। और किस लिए? दो मंत्री ऐसे जिनके ऊपर रेप का केस लगे और एक व्यक्ति ऐसा जिसने एक दलित महिला को जला दिया और उसकी हड्डी तक नहीं मिली, वो यहाँ महिलाओं के विषय में बात करते हैं। और अंजना जी, महिलाओं के विषय में बात हो रही है तो देखिए, मैं जयवीर जी का बड़ा सम्मान करता हूँ, अच्छे व्यक्ति भी हैं, अच्छे वकील भी हैं, और इसलिए मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ये माफी मांगेंगे, क्लैरिफिकेशन देंगे। कल अशोक गहलोत जी, जिन, जो एक बड़े कद के नेता है पूरे भारतवर्ष के, उन्होंने क्या कहा वसुंधरा जी के लिए कि नर, नरेंद्र मोदी जी के जो सहायक हमारे Bharatiya Janata Party के अध्यक्ष हैं अमित भाई शाह, उनको मनाने पटाने के लिए वसुंधरा जी आधे कमर से झुक के उनको नमस्ते करती हैं। ये किस प्रकार की भाषा का, उन्हें डिलीट करना पड़ा ये ट्वीट बाद में, मगर इस पर कांग्रेस पार्टी को माफी मांगनी चाहिए। एक मां के लिए, एक महिला के लिए, एक बहन के लिए, एक मुख्यमंत्री के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग मेरे भाई, कमर से झुक के नमस्ते करना पड़ता है किसी पुरुष को पटाने के लिए, ये क्या भाषा है?
कहते हैं कि हम आहें भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, ये कत्ल भी करते हैं और चर्चा नहीं होती। माफी मांग के जाऊँगा, जयवीर शेरगिल में इतना साहस है। जिस दिन नरेंद्र मोदी जी ने जैसे श्रीमती सोनिया गांधी को जर्सी काओ कहा था, माफी मांग लो। राहुल गांधी को बछड़ा कहा था, माफी मांग लो। दलित की बात आप कर रहे हैं, क्या इत्तेफाक है जहाँ जहाँ भाजपा की सरकार है वहाँ दलित पे अत्याचार है? एनसीआरबी के रिकॉर्ड लाया हूँ, पटल सदन के पटल पे 33% वृद्धि है दलित अत्याचार पे। अब आपने बात कही कि दलित समाज की मैं बात करता हूं, महिलाओं की बात करता हूं, एनसीआरबी का रिकॉर्ड है हर रोज 12 महिलाओं का बलात्कार हो रहा है राजस्थान में। अब आपने बात कही कि ठोको ताली ठोको ताली, वोट ठोकेंगे 7 दिसंबर को और भाजपा का कमल का फूल मुरझा जाएगा, तालियाँ तो तब ठोक लेना घर बैठ के। अब आपने बात कही, अब आपने बात कही आ, किसान की। अंजना जी
गोवा छूट गया है।
पटाना शब्द का इस्तेमाल गलत है या नहीं है?
देखिए, अगर कोई भी मैं नहीं नहीं ये माफी मंगवा लीजिए, नरेंद्र मोदी मंगवा लीजिए, मांगिए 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 मांगिए, मैं माँगता हूँ, मांगिए, हाँ बिल्कुल।
माफी मांग लीजिए, मैं उनसे भी मंगवाऊँगी। जर्सी काउ पे आप भी माफी मांगिए, आज मांगिए सबके सामने। रोज भाषा गिर रही है, रोज भाषा गिर रही है, तमाशा बन गया है राजनीति का। दो प्रवक्ताओं के बीच में डिबेट करने में डर लगता है कि अगला पता नहीं कौन से शब्द का इस्तेमाल कर देगा।
अंजना जी पहले मंगवाइए।
माफी मांगिए, आप मांगिए पहले, आप दोनों मांगिए,
किस बात का?
किस बात का?
चलिए एक साथ आइए और माफी मांगिए।
किस बात का?
किस बात का? नहीं, मैं बताता हूं,
जर्सी काउ जैसे शब्द का इस्तेमाल सही है क्या?
हाँ
मैं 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 बताता हूं, आप मैं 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 जब मैं भा, कहाँ भागूँगा?
Sambit Patra जी भागिएगा मत। जर्सी काउ जैसे शब्द का इस्तेमाल सही है क्या?
आपने तो बंद कर रखे हैं सब, भागना क्यों है? देखिए, मैं उत्तर देता हूं। नरेंद्र मोदी जी भारत की राजनीति के अकेले ऐसे व्यक्ति हैं चौदह वर्षों तक जिनके ऊपर व्यक्तिगत हमला हुआ। मौत का सौदागर, तू नीच है, तू कायर है, तू यमराज है।
आप जस्टिफाई कर रहे हैं?
मैं कुछ जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, मगर मैं इतना बोल रहा हूँ, कल एक बयान दिया गया ये कहा गया कि कमर से झुककर एक महिला एक पुरुष को पटा रही है और उस पर भी माफी मांगने के लिए डिबेट होगा। आप माफी मत मांगिए, जनता माफ नहीं करेगी। आपको माफी मांगना है मांगिए, नहीं मांगना है नहीं मांगिए।
अरे
मगर एक मगर मगर अंजना जी,
चलिए चलिए, इस पर वक्त भी जाया नहीं करेंगे, ना ये माफी मांगेंगे, कल फिर ऐसी भाषा इस्तेमाल करेंगे,
नहीं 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 नहीं, एक मिनट।
अंजना जी, अंजना जी,
देखिए अंजना जी, एक मिनट समझ, एक आपने जनता बैठी है, आप कांग्रेस की दस कमियाँ, दस गलतियाँ मैं यहाँ स्वीकार करता हूँ।
कल फिर ऐसी भाषा इस्तेमाल करेंगे।
श्री राहुल गांधी ने दो उदाहरण सेट किए, मणिशंकर अय्यर और सीपी जोशी के बयान पे।
वापस ले लिया, मत लीजिए मणिशंकर अय्यर का नाम।
एक मिनट सुनिए सुनिए, साहस तो किया इन्होंने, क्या किया, ताजपोशी की। संबित अच्छे प्रवक्ता हैं, इनके साथी ने श्री राहुल गांधी को औरंगजेब बुलाया, उनको राज्यसभा दे दी। इनमें तो भीड़ की रेस है, जो राहुल गांधी को ज्यादा गाली निकालेगा वो मंत्री बन जाएगा।
ये औरंगजेब पे बोलना है।
भाई नहीं, एक मिनट, पाँच साल से भाइयों बहनों भाइयों बहनों मित्रों चल रहा है, बहनों की जो दुर्दशा है और मित्रों जो ऐश कर रहे हैं वो भी इस देश ने देखा है।
वो
चलिए
इन्होंने कहा माफी, अब इन्होंने मित्र तो भागे, उड़नछू सरकार।
आराम से, आराम से माइक आएगा, आप लोग सवाल पूछिएगा।
संबित, अब आपने कहा दो उदाहरण,
नहीं
चलिए,
एक भी निंदा की हो नरेंद्र मोदी जी ने नहीं,
संबित जी, औरंगजेब तो आप भी कहते हैं, शायद मंत्री तो नहीं बनने वाले हैं बीजेपी में।
मैं औरंगजेब तो कहा नहीं हूं। नहीं नहीं सुनिए, मैं, मैं।
बन जाएँगे।